हाय एवरीवन मैं Anuradha Mishra hope for speechless soul से। <clears throat> एक्चुअली ये जो वीडियो बनाई जा रही है, ये कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट है जो कि मैंने शेल्टर में करे हैं, जो कि मैं आप तक पहुंचाना चाहती हूँ, क्योंकि हम लोग जब लाइव में बोलते हैं तो लाइव में क्या होता है, कई और टॉपिक जुड़ जाते हैं तो जो मेन टॉपिक होता है वो स्किप हो जाता है, उसके बारे में याद भी नहीं रहता और पता नहीं चलता। तो इसीलिए जो कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक होते हैं उन पर मैं सेपरेट वीडियो बना के ही डालती हूँ। तो एक्चुअली में क्या है कि अब हमारे पास जो केजेस हैं वो पुराने हो चुके हैं और धीरे धीरे ख़त्म हो रहे हैं। हर चीज़ की एक्सपायरी डेट होती है, उनकी एक्सपायरी डेट हो गई तो वो ख़त्म हो रहे हैं। तो हम जब किसी से केजेस के लिए रिक्वायरमेंट करते हैं तो लोग ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं होते, क्योंकि थोड़े से बिट एक्सपेंसिव है। It's like twenty five thousand rupees का एक केज होता है, क्योंकि ये असेंबल होते हैं। ये छोटे छोटे केज नहीं है कि जिसके अंदर बच्चे को बस रख दिया गया है, वहीं वो सूसू पॉटी कर रहा है, वहीं वो खाना खा रहा है, वहीं वो सो रहा है। ये बड़े पाँच बाई पाँच के केजेस होते हैं जो असेंबल करवाए जाते हैं और जिनको इस तरीके से बनाया जाता है कि जब बारिश आती है और पानी भर जाता है तो पानी में डूबे भी ना, उसके अंदर बच्चे रह सकें, ठीक है, जो कि सब लोग देखते ही हैं लाइव में <clears throat> या फिर हमारे और वीडियोस में हमने देखे ही हैं। बट इस वीडियो को बनाने का जो मेन मोटिव है वो ये है कि हम लोग एक नई चीज़ शुरू कर रहे हैं। हम लोग से मतलब मैं ही हूँ, मैं ही होल सोल हूँ, सब कुछ हूँ, मैं ही होप हूँ, मैं ही होप चलाती हूँ अकेले। तो मैं एक नई चीज़ जो है इसमें होप में इंक्लूड कर रही हूँ। इसके दो रीज़न है। एक तो रीज़न होगा कि हमको केजेस मिल जाएंगे, एक रीज़न ये होगा कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों की सेवा हो पाएगी। कैसे, मैं आपको बताती हूँ। हमने क्या शुरू करा है कि अगर कोई भी जना <clears throat> जिसका पेट दस साल से ऊपर का है, इस चीज़ को बहुत ध्यान से सुनिएगा क्योंकि यही वीडियो हमेशा जब भी जना मुझसे कोई रिक्वेस्ट करेगा अपने पेट के लिए, मैं यही वीडियो सबको भेजूंगी। और ये जो टर्म एंड कंडीशन है ये रहेंगी ही रहेंगी, ये किसी भी रीज़न से, चाहे आपके मनी एक्स्ट्रा देने से या ना देने से कम या ज़्यादा नहीं होंगी, ना चेंज होंगी। किसी का भी पेट है जो घर का पालतू है, जो दस साल से ऊपर का है और उसको कोई भी ऐसी प्रॉब्लम है जिस प्रॉब्लम की वजह से आप उसे नहीं संभाल पा रहे हैं या आपको कोई ऐसी प्रॉब्लम है कि आप उसे नहीं संभाल पा रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल वो पैरालाइज हो गया है, या फॉर एग्जाम्पल वो सूसू पॉटी वगैरह सब एक ही जगह पे करता है, इतना बुढ़ा हो चुका है और आपके घर में कोई संभालने वाला नहीं है। ये रीज़न मुझे नहीं चाहिए होगा कि हम लोग तो जॉब करते हैं, जॉब करते हैं, आपको पहले ही पता था आप जॉब करेंगे और वो बुढ़ा भी होगा, ये रीज़न नहीं होगा। फॉर एग्जाम्पल कि कोई आपके घर में बुज़ुर्ग है जो उनको देखता है, वो बुज़ुर्ग अपने को नहीं देख पा रहे हैं तो वो उस बच्चे को कहाँ से देखें। इस तरह की कुछ टर्म एंड कंडीशंस होंगी तो हम आपके पेट को उसके दस साल के बाद की लाइफ के लिए रखने को तैयार हैं। उसकी कुछ टर्म एंड कंडीशंस हैं। एक कि आपको ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का केज स्पॉन्सर करना होगा, ठीक है, ये कोई रिफंडेबल नहीं होगा कुछ भी। कल को आप बोलें कि मेरा पेट था वो तो इतना ही टाइम जिया, अब आप केज के पैसे दे दो या हमारे उस केज में किसी और बच्चे को रख दो, नहीं, वो आपका वन टाइम स्पेंडिंग है। ट्वेंटी फाइव के का केज बनता है, आपको वो केज स्पॉन्सर करना होगा अपने बच्चे के लिए। उस केज में वो बच्चा रहेगा, उसके बाद वो बच्चे की ज़िंदगी एक दिन की है, एक साल की है या दस साल की है ऑल डिपेंड ऑन गॉड मेरी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होगी। क्योंकि पेट जो होते हैं, एक तो पेट ऊपर से ऑलरेडी बीमार, उनकी लाइफ का कुछ नहीं पता होता। कभी कभी क्या होता है वो अपने ऑनर से दूर होने पे ही मर जाते हैं। उस ट्रॉमा में मर जाते हैं। कभी कभी वो खाना छोड़ देते हैं। तो इन सब चीज़ों में मेरा कोई लेना देना नहीं होगा, ठीक है? वो अगर जीता है, हम सेवा करेंगे और हम भी सेवा करेंगे, जहाँ पे उसका मेडिकल ट्रीटमेंट बंद हो चुका होगा। हमसे बेसिक ट्रीटमेंट करते हैं, हमारे यहाँ पर हम वेटनरी नहीं बुलाते हैं, आपके बच्चे के लिए भी नहीं आएगा वेटनरी कोई। हम ही उसको बेसिक जो ट्रीटमेंट करते हैं सब बच्चों का, उसको मिलेगा। आप लोग बहुत जल्दी एक ये होता है कि जब परेशान हो जाते हो तो आप मर्सी किलिंग का फैसला उठा लेते हो। आप सोचते हो कि अब इसको कौन ले जाएगा, कौन लाएगा, डॉक्टर आता नहीं है, हम जा नहीं सकते हैं, ये है, वो है, ब्ला ब्ला, सौ तरह के वो देते हो, एक्सक्यूजेस देते हो, तो आप लोग मर्सी किलिंग पे उतराते हो। सबसे बड़ा एक्सक्यूज़ देते हो जो कि मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता कि वो बहुत सफ़र कर रहा है, हमसे देखा नहीं जा रहा। एक्चुअली आपसे अपना पेन देखा नहीं जाता, आप लोग मर्सी किलिंग पे उतराते हो। तो मेरा एक मोटिव यही है कि मर्सी किलिंग ना करा जाए, बच्चे की जो ज़िंदगी है उसको जीने दिया जाए। बुज़ुर्ग भी तो जीते हैं ना, हमारे घर के बुज़ुर्ग भी तो जीते हैं ना, तो वो भी बुज़ुर्ग हो गया है। दूसरा, इस थ्रू हमको केजेस प्रोवाइड हो जाएँगे, जो केजेस आगे जाके जब आपके बच्चे की जितनी उम्र है, आपका बच्चा जितनी उम्र तक जिएगा, उसके बाद वो केज जब तक रहेगा तब तक उसके अंदर पता नहीं कितने ही हज़ारों बच्चों की सेवा हो जाएगी, कितने ही हज़ारों बच्चों को जीवन मिल जाएगा, वो हो जाएगा। और जिसका पेट लिया जाएगा उसको मंथली फाइव के पाँच हज़ार रुपये देने पड़ेंगे जब तक उनका बच्चा हमारे पास जीवित है। उस बच्चे का खाना पानी रहना सहना सब कुछ के लिए। आप किसी और जगह फॉस्टर के लिए जाते हो अपने बच्चे के लिए, आपका कम से कम हज़ार रुपया पर डे का होता है, ठीक है। फॉस्टरिंग के बारे में मुझे भी नॉलेज है। हज़ार रुपये पर डे का होता है, जो कि आपको महीने का तीस हज़ार रुपये पड़ता है। जब आप किसी को बोल देते हो हमको परमानेंट रखवाना है, तो वो कम करते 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 भी पंद्रह हज़ार, पंद्रह हज़ार से कम में आपका घर का पेट कोई भी जना अपने यहाँ नहीं रखता है। हम मात्र पाँच हज़ार रुपये मांग रहे हैं आपसे, ठीक है। यानी आपको अगर अपना पेट, जो कि मैं रिपीट कर दे रही हूँ जिससे कि आपको बार बार बैक करके सुनना ना पड़े एक लाइन में, किसी का भी पेट जो कि दस साल से ज़्यादा उम्र का है और वो पैरालाइज हो चुका है या उसको कोई ऐसी फिजिकल प्रॉब्लम हो चुकी है जिससे वो सर्वाइविंग के चांसेस ख़त्म हो गए हैं, डॉक्टर्स ने जवाब दे दिया है, आप मर्सी के लिए नहीं करवाना चाहते हो या आप नहीं संभाल पा रहे हो, आप बुज़ुर्ग हो और आप उस बुज़ुर्ग बच्चे को नहीं संभाल पा रहे हो, तो हम उसे रखने को तैयार हैं। <coughs> सॉरी, बट उसकी टर्म एंड कंडीशन ये है कि आपको ट्वेंटी फाइव के का एक केज स्पॉन्सर करना होगा, जो कि जिसमें वो बच्चा रहेगा, जो उस बच्चे का एक तरीके से घर होगा, और five thousand rupees per month आपको देने पड़ेंगे। लोग चोरी चोरी लेते हैं, मैं ओपन बोल रही हूँ, ठीक है ना, क्योंकि उससे मेरा शेल्टर चलेगा, उससे मेरे बाकी के बच्चे पाले जाएँगे। आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी अगर मैं ले रही हूँ, मैं संभाल रही हूँ, तो कहीं ना कहीं मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है थोड़ी सी लिटिल बिटिल तो आपको भी संभालनी पड़ेगी।
आप समझिएगा कि आपका वो केज खाली आपके उस बच्चे के लिए नहीं होगा, उस बच्चे के जाने के बाद वो कितने ही हज़ारों बच्चों को उसमें सही करेगा, ये चीज़ सोचिएगा। किसी भी तरीके की मुझे फ़ोन करके मेरी रिक्वेस्ट है, क्योंकि मेरे से ना इतनी आर्ग्यू ये सब चीज़ें होती नहीं है। मेरी रिक्वेस्ट है किसी भी तरीके की बार्गेनिंग करने की कोशिश ना कीजिएगा, क्योंकि ये कोई हम लोग सब्जी वब्जी नहीं बेच रहे हैं, ये एक लाइफ है, उसको बचाना है और उसके आगे उस लाइफ के थ्रू मुझे कितनी लाइफ को बचाना है ये आप सोच नहीं सकते। तो इसीलिए किस तरह की बार्गेनिंग नहीं होगी। जो पच्चीस हज़ार का केज बनता है वो तो बनेगा ही बनेगा, उसमें कुछ नहीं हो सकता। पाँच हज़ार में महीना बनता ही बनता है। आप समझो आपका बच्चा एक डॉग फूड का पैकेट तो महीने का खाएगा ना, कम से कम, ये मिनिमम है, एक तो खाएगा ही खाएगा ना। तो छब्बीस सत्ताईस सौ रुपये का तो वही आता है, हम तो आपसे दो हज़ार रुपये एक्स्ट्रा ले रहे हैं अपने बच्चों के लिए। तो आप अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को अपने सर से हटाने के लिए दो हज़ार रुपये तो पे कर ही सकते हो, और अगर आप उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी उठा सकते हो उससे अच्छी तो बात हमारे लिए कुछ भी नहीं है। ये सिर्फ उन लोगों के लिए वीडियो है जो लोग अपने बच्चों को नहीं संभाल पा रहे हैं या उनको अबैंडन कर देते हैं जब उनको कोई हेल्प नहीं मिलती, या फिर उनको मर्सी किलिंग कर देते हैं। क्योंकि मुझे ऐसे कॉल्स आ रहे हैं, आप समझें, मुझे इस तरह के कॉल्स आ रहे हैं और वो मेरे को बोलते हैं मैडम हम आप बताएँ मंथली आपको क्या दे दें, ये दे दें, वो दे दें। अभी तक मेरा कुछ वो नहीं था, क्योंकि वो लोग सिर्फ अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी से भागना चाहते हैं, वो इसलिए मुझे offer दे रहे हैं। बट मेरा जो रूल्स है वो रूल्स रहेंगे। दस साल का बच्चा जब वो बुजुर्ग हो जाता है तब मैं उसे रखूंगी। आपके घर का हट्टा कट्टा बच्चा, आपके घर का हेल्दी बच्चा, जस्ट कि आपको जॉब करनी है, जस्ट कि आपको फॉरेन जाना है, जस्ट कि आपको उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं संभालनी, जस्ट कि उसने किसी को बाइट कर लिया, ये कर लिया, वो कर लिया, उसलिए आप मुझे अप्रोच करें तो मत कीजिएगा, मैं वो अप्रोच नहीं लूँगी। क्योंकि मेरा शेल्टर जो है ये इस तरीके का नहीं बना हुआ जहाँ हेल्दी बच्चों को, हट्टे कट्टे बच्चों को रखा जाए, वो भाग जाएंगे तो मेरे लिए बहुत दिक्कत हो जाएगी, एक मेरी रेपुटेशन ख़राब होएगी, ठीक है। उस समय तो कोई नहीं देखेगा कि मैंने पहले अनाउंस किया था, उस समय सब यही कहेंगे बच्चा भाग गया। दूसरा बच्चे की जान को आफत आ जाएगी, बाहर जंगल है, हम नहीं ढूंढ पाएंगे, उसको कुछ हो जाएगा तो वो हमें अच्छा नहीं लगेगा। तो ये एक नई चीज़ हमने शुरू करी है, इससे हमें थोड़ी शेल्टर में भी हेल्प मिल जाएगी और हमारे केजेस बन जाएंगे जो कि अब ख़त्म होते जा रहे हैं और नए केजेस के लिए कोई हमें हेल्प नहीं कर रहा है। तो ये दो चीज़ें मैंने सोची हैं। वही वाली बात है कि आज सुबह दिमाग में थॉट आया, सोचा आप लोगों के साथ डिस्कस कर लेती हूँ, शायद आप लोग को ज़रूरत हो, किसी जने को नीड हो इस चीज़ की, तो मेरे से कॉल पे बात कर लीजिएगा या फिर मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर दीजिएगा। नंबर मेरा सेम है, double nine double one nine double one seven five seven. Thank you.